Hello student, eighth class की पिछली वीडियो में हमने जो बेसिक एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस थी वो देखी थी कि कौन कौन सी है। उसमें जो हमारा फर्स्ट था वो था प्रिपरेशन ऑफ सॉइल। इस वीडियो के अंदर हम प्रिपरेशन ऑफ सॉइल है वो स्टडी करने जा रहे हैं। हम देखेंगे कि जो हम सॉइल है उसको प्रिपेयर कैसे करते हैं, किसकी सहायता से करते हैं और उसके फ़ायदे हमें क्या-क्या मिलेंगे, वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रिपरेशन ऑफ सॉइल है क्या? Before sowing the seeds it is important to prepare the soil. हमें पता है कि जो बिजाई करने से पहले जो मिट्टी को तैयार करना वो बहुत ही ज़रूरी है। Preparation of soil is done by turning and loosening the soil. अब प्रिपरेशन है वो सोइल को हम कैसे करते हैं? हम उसको टर्निंग करेंगे, ठीक है, उसको भुरभुरा करने का काम करेंगे, उसको मुलायम करने का काम करेंगे, ठीक है। इससे सोइल क्या होगी, वो तैयार होगी हमारी। The process of turning and loosening the soil is called ploughing और टिलिंग। ये जो प्रोसेस है ना, जिससे हम जो मिट्टी है उसको हम मुलायम बनाते हैं, उसको तैयार करते हैं, ये जो प्रोसेस है, या हम कह सकते हैं मिट्टी को भुरभुरा बनाते हैं, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है इसको हम बोलते हैं, या तो हम बोलेंगे प्लगिंग या हम बोलेंगे टिलिंग, ठीक है। Ploughing helps the soil in number of following ways. अब ये जो प्लगिंग है इसके जो फ़ायदे हैं ना वो क्या क्या होंगे हम वो देखने वाले हैं, या प्लगिंग है वो सोइल को किस प्रकार से सहायता करेगी वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो उसका जो फर्स्ट टाइप है देखेंगे हम, A, it helps in loosening the soil so that it can hold more water and air. ये क्या करेगा, सोइल को थोड़ा सा क्या करने का काम करेगा, लूज बनाने का काम करेगा। इससे क्या होगा, इससे होगा ये कि एक तो मिट्टी है ना उसके अंदर जो हवा है वो ज़्यादा होगी, ठीक है, और एक क्या होगा कि जो हमारी मिट्टी है वो ज़्यादा पानी है उसको पकड़ सकेगी, उसको होल्ड कर सकेगी, ठीक है। उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी बढ़ेगी और एयर होल्डिंग कैपेसिटी है वो भी इंक्रीज होगी। सेकंड है, the loose soil also helps in the growth of earthworm and microbes which make the soil rich in nutrients. इससे क्या होगा, अगर देखो जो हमारी मिट्टी है वो मुलायम होगी, लूज होगी, तो इससे क्या होगा कि उसके अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है या जो अर्थवॉर्म है हमारे, जो कि क्या करते हैं मिट्टी को न्यूट्रिएंट्स रिच बनाते हैं, वो क्या होंगे, इंक्रीज होंगे, वो ग्रोथ करेंगे। It is also easy to mix the fertilizer and manure in the loose soil. और लूज सोइल के अंदर हमारा जो फर्टिलाइज़र और मैन्योर है उसको मिक्स करना है, उसको मिलाना है, वो भी क्या होता है हमारा आसान होता है, ठीक है। थर्ड है, it aerates the soil, the roots can thus breathe easily. हमने देखा था, हमने देखो कि जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है, it helps in loosening the soil so that it hold more water and air. हमने देखा था कि अगर सोयल को हम लूज करेंगे ना, मिट्टी को जोत के अगर जो सोयल है उसको मुलायम बनाएँगे, उसको लूज करेंगे, तो इससे क्या होगा कि उसके अंदर जो हवा थी वो ज़्यादा होगी। तो इससे क्या होगा, जो सोयल है वो जो गैसेज है उसको आसानी से एक्सचेंज कर सकेगी, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जो पौधे हैं हमारे, उसकी जो जड़ें हैं वो आसानी से क्या कर सकेगी, ब्रीद कर सकेगी, आसानी से सांस ले सकेगी, ठीक है। <clears throat> हमारा डी पॉइंट है, it helps in easy penetration of the roots of seedling. इससे क्या होगा कि जो हमारे जो सीडलिंग्स है, इससे जो हमारी सीडलिंग है उसकी जो जड़ें हैं ना, जो भी हमारा जो पौधा है उसकी जड़ें हैं वो क्या होगी, ज़्यादा डीप जाएँगी, ठीक है, ज़्यादा अंदर तक घुसेंगी, जिससे वो ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स और जो ज़्यादा वाटर है उसको क्या पर कर पाएँगी, एब्जॉर्ब कर पाएँगी। जो फिफ्थ है, ई पॉइंट हमारा क्या है, nutrient rich soil is brought up from lower level of soil so the plants can use these nutrients. अब जो मिट्टी को जोतेंगे ना हम लोग, तो इससे क्या होगा, मिट्टी मुलायम होगी हमारी, जो सोइल हमारी लूज होगी, टाइट नहीं रहेगी। तो इससे क्या होगा कि जो न्यूट्रिएंट्स जो रिच सोइल है, जो न्यूट्रिएंट्स है वो ऊपर आ जाएँगे, ठीक है, ऊपर वाली सोइल पे आ जाएँगे। मतलब जो ऊपर जो सोइल है, जो मुलायम सोइल है, उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स है वो ज़्यादा हो जाएँगे नीचे से आके। इससे क्या होगा कि प्लांट्स है उनको ईजिली क्या कर पाएँगे, यूज़ कर पाएँगे। एफ पॉइंट हमारा, it helps in removing the weeds by uprooting them. और अगर मिट्टी को हम जोतने का काम करेंगे, मिट्टी को मुलायम बनाने का काम करेंगे, उसको लूज़ करने का काम करेंगे, तो इससे क्या होगा कि जो हमारे खरपतवार है, छोटे खरपतवार है, जैसे कि हमारी दूब होती है जो, ठीक है, उनकी जड़ें हैं वो ऊपर आ जाएँगी निकल निकल के। तो इससे क्या होगा, जो वीड्स है हमारे वो भी क्या हो जाएँगे, रिमूव हो जाएँगी। वीड्स की अगर जड़ें ऊपर आ गई तो वो फिर क्या होंगे, वो जीवित नहीं रह पाएँगे। तो इससे जो वीड्स है वो भी क्या होंगे, <clears throat> remove होने का काम करेंगे। तो ये थे प्रिपरेशन ऑफ सॉइल और उसके एडवांटेज और उसके फ़ायदे, ठीक है। उसके बाद देखें आगे, अब प्रिपरेशन है वो हम करेंगे किसकी सहायता से, वो हम देखेंगे यहाँ पे। देखें, this is done by using devices called plough hoe and cultivator. जो प्लगिंग है या जो टिलिंग है, ये हम किसकी सहायता से करेंगे, उसके जो डिवाइस है उनको हम क्या बोलते हैं, तो प्लग बोलेंगे, ठीक है, हल या हो फावड़ा हम बोलते हैं, ठीक है, या कल्टीवेटर बोलेंगे। आप सभी को अच्छे तरीके से पता है कि ये चीज़ें होती क्या है, कल्टीवेटर वगैरह। Even after ploughing the soil may still have large pieces called crumbs. आपने देखा होगा कि हम जो खेत को है ना जोत देते हैं, कल्टीवेटर लगा दें या, तो उसके बाद आपने क्या देखा होगा कि जो मिट्टी के बड़े बड़े टुकड़े हैं वो रह जाते हैं, ठीक है, जिनको हम क्या बोलते हैं, क्रम्स बोलते हैं। अब उनको, उस मिट्टी को बिल्कुल लेवल करने के लिए उसके जो टुकड़े हैं मिट्टी के बड़े बड़े, जिनको हम देसी भाषा में बाठे बोलते हैं, ठीक है, उनको तोड़ने के लिए हम किसकी सहायता लेते हैं, हम एक लेवलर की सहायता लेते हैं, जो कि ज़मीन को लेवल करने का काम करेगा और ये जो क्रम्स है उनको तोड़ने का काम करेगा।
आपने अच्छे तरीके से देखा होगा, जब हम मिट्टी को जोतते हैं तो बड़े बड़े टुकड़े हैं मिट्टी के वो रह जाते हैं। उसके बाद हम जो सुहागा बोलते हैं, लेवलर मतलब सुहागा, देसी भाषा में बोलते हैं सुहागा, उसकी सहायता से उसको क्या करते हैं, उन क्रम्स को या जो मिट्टी के टुकड़े उनको तोड़ते हैं। Levelling of soil is required for sowing as well as for irrigation purpose. और लेवलिंग हम क्यों करते हैं? एक तो हम बीज जो हमारी जो बिजाई है वो करते हैं, इसकी, इसके लिए हम लेवलिंग करते हैं। दूसरा, अगर हमारी जो सोइल है वो अच्छे तरीके से लेवल होगी तो हम पानी वगैरह उसके अंदर लगाएँगे हमारी फसल के अंदर तो वो आसानी से लगेगा, इसीलिए हम लेवलिंग करते हैं। उसके बाद देखिए हम लोग प्लग, हो, कल्टीवेटर और लेवलर, इसके बारे में देखेंगे। ये है हमारा प्लग, हल, ठीक है। Plough is even now the principal implement for preparing the soil. अगर प्लग की बात करें तो ये अभी भी जो हमारा मेन औजार है सोइल को तैयार करने के लिए, ठीक है, या मुख्य कार्यान्वयन हम जिसको बोलते हैं वो है। कहने का मतलब ये था कि मुख्यतः अभी भी जो सोइल है प्रिपेयर करते हैं उसके लिए हम प्लग यूज करते हैं। It is drawn by oxen and it has wedge shaped block of wood that penetrate the soil to make the furrow. अब इस ये जो हमारा प्लग है या हम इसको हल बोलते हैं, ये किसकी सहायता से खींचा जाता है? बैलों की सहायता से। और इसके आगे ना एक वेज शेप्ड ये देखें लकड़ी, बिल्कुल लकड़ी लगी हुई होती है जो कि क्या करती है, जो मिट्टी के अंदर घुसती है, ठीक है, आगे से तीखी होती है ना, ये देखो नीचे से जो मिट्टी के अंदर घुसेगी, मिट्टी के अंदर पेनिट्रेट करेगी, मतलब घुसेगी और क्या करेगी, मिट्टी को भुरभुरा करने का काम करेगी। उसके बाद देखें ploughing is done either mutual manually animal, sorry जो प्लगिंग है वो एनिमल से भी की जाती है, ठीक है। In many villages even now this traditional method of ploughing is prevalent, whereas now the modern techniques such as tractors are used for ploughing. हम मुख्यतः गाँव की बात करें तो जो हमारा जो ये पुराना तरीका है, ठीक है, ट्रेडिशनल ये जो मेथड है हमारा प्लगिंग का, ये अभी भी यूज़ होता है, लेकिन नई नई टेक्निक्स आने के कारण, जो मॉडर्न टेक्निक्स आने के कारण, ये जो ट्रैक्टर वगैरह से आजकल पल, जो प्लगिंग है वो करने लग गए हम लोग। तो इससे ये जो तरीका है हमारा प्लगिंग का, हल की सहायता से जो हम ज़मीन को जोतते थे वो है तो अभी भी, लेकिन वो थोड़ा सा क्या हो गया है, कम हो गया है। क्यों? क्योंकि हमारे पास नई नई मशीनें आ गई, नई नई मॉडर्न टेक्निक्स आ गई, ट्रैक्टर वगैरह, ठीक है, तो ये थोड़ा सा कम ज़रूर हो गया। A plough serves many purposes of tilling the soil, adding fertilizer to the crop and removing the weeds. अगर, अगर हल की बात करें ना हम लोग, तो हल को एक तरीके से हम लोग यूज़ नहीं करते, उसको हम अलग-अलग तरीके से यूज़ करते हैं। जैसे कि हम बोलते हैं, अ, हमने यहाँ पे देखा कि हम एक तो क्या करेंगे, सोइल को प्लगिंग करने का काम करेंगे, टीलिंग करने का काम करेंगे, ठीक है। दूसरा हम क्या करते हैं कि हम फर्टिलाइज़र वगैरह ऐड करते हैं ना क्रॉप्स को, तो उसके पीछे एक, अ, ट्यूब सी लगा के और उससे फर्टिलाइज़र वगैरह भी हम लोग डालते हैं, तो ये दूसरा उसका फ़ायदा हो गया। तीसरा क्या है, रिमूविंग ऑफ द वीड्स. आपने त्रिफाली का नाम सुना होगा, ठीक है, वो भी क्या एक तरीके का हल ही तो है। तो हम जो हमारा प्लग है उसको, उसका यूज जो वीड्स हमारे खरपतवार है उसको निकालने के लिए भी, उसको अलग करने के लिए करते हैं। This implement is drawn by a pair of bulls. और ये जो हम करते हैं वो किसकी सहायता से करते हैं, ये सब कुछ दो बैलों की सहायता से करते हैं, मतलब एक पेयर बुल्स का, सॉरी बैलों की सहायता से करेंगे हम लोग। Other animals like the camel और हॉर्स, या दूसरे एनिमल्स की बात कर लें, जैसे कि कैमल की बात कर लें, जो राजस्थान का इलाका है उसमें कैमल्स की सहायता से प्लगिंग की जाती है, और हम घोड़े की सहायता से भी प्लगिंग कर सकते हैं। The plough is like knife that cuts in into the soil. The knife is curved so it turns over the soil after cutting. अब ये क्या होगा कि पलगी में क्या होता है कि जो नीचे है ना, जो ये नीचे वाला हमारा जो पार्ट है, ये क्या होता है, नीचे वाला पार्ट है वो एक बिल्कुल चाकू की तरह तीखा होता है। ये क्या करेगा, सोइल को कट करने का काम करेगा, सोइल के अंदर घुसने का काम करेगा, और ये थोड़ा सा क्या होता है, कर्व्ड शेप होता है, इस तरीके से कर्व्ड शेप होता है। तो इससे क्या होगा कि जो मिट्टी है उसको टर्न भी कर देगा साइड में, ठीक है, तो जिससे हमारा जो मिट्टी अच्छे तरीके से हम उसको जोत सकते हैं। अगर हम हो की बात करें तो क्या उसका यूज़ क्या है हमारा, hoe is used for loosening the soil as well as for removing weeds. एक तो हम सोइल को लूज करने के लिए, उसको मुलायम करने के लिए, उस ठीक है, उसको भुरभुरा करने के लिए करेंगे हो का यूज़। और दूसरा क्या होता है कि उसको जो हमारे वीड्स होते हैं, जो हमारी खरपतवार है, उसको निकालने के लिए, उसको अलग करने के लिए भी हो का यूज़ करेंगे, ठीक है। It consist of a long rod of wood of iron with a bent plate of iron fix to one of its end. इसमें क्या होगा कि एक बिल्कुल लॉन्ग रोड होगी हमारी किसकी, वुड की, फिर यहाँ पे एक आयरन का हमारे पास हैंडल है, और नीचे भी हमारे पास किसकी है, या तो आयरन की या हम स्टील की एक बिल्कुल रोड यूज़ करते हैं, जो कि बिल्कुल आगे से क्या होती है, तिखी होती है और थोड़ी सी कर्व शेप होती है। ये किसकी तरह एक्ट करेगी, एक चाकू की तरह। It is also driven by animals. और ये भी क्या है, ये भी एनिमल्स है, उसकी सहायता से खींचा जाता है। अब हम बात करते हैं कल्टीवेटर की। कल्टीवेटर क्या है? These days in large field, ploughing is done by cultivators driven by tractors. It saves time and labor. ये तो थे पुराने मेथड हमारी ट्रेडिशनल मेथड, प्राचीन काल में हम जो मेथड यूज़ करते थे हमारे, वो थे। अब अगर मॉडर्न टेक्निक की हम लोग बात करें तो आजकल ट्रैक्टर से हम कल्टीवेटर वगैरह है ना खींचते हैं। इससे क्या होगा, ये प्लगिंग तो करेगा, ठीक है, उसका फ़ायदा, कल्टीवेटर का फ़ायदा क्या है कि एक तो ये है ना हमारा टाइम बचाएगा और एक हमारी जो लेबर है उसको बचाने का काम करेगा, ठीक है, दोनों तरीके का ये काम करेगा, लेबर और टाइम दोनों हमारा सेव करेगा, हमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और हमारा टाइम भी बचेगा। तो कल्टीवेटर का फ़ायदा ये है।
अब हम लेवलर की बात कर लेते हैं। लेवलर क्या है? Leveller is a large piece of wood plank which can also be driven by animals और ए ट्रैक्टर। लेवलर क्या होता है? ये एक लेवलर में आपने देखा होगा कि लकड़ी का बना होता है, हमारा जो सुहागा हम बोलते हैं, लकड़ी का बना होता है। ये भी क्या करता है, या तो हम पशुओं द्वारा खींचते हैं या इसको या ट्रैक्टर के द्वारा खींचते हैं, और जो हमारी जो ज़मीन है, हमारी जो मिट्टी है, उसको बिल्कुल समतल करने का काम करेगा, उसको लेवल करने का काम वो करेगा। इस वीडियो में हम सिर्फ जो सोइल है उसके प्रिपरेशन तक ही देखेंगे, उसके बाद हम हमारे चैप्टर को आगे कंटिन्यू रखेंगे।